Guys, welcome back to another video of Accounts Adda. आज अपन बात करने वाले हैं एक बड़े इंटरेस्टिंग टॉपिक की, जिसका नाम है तुम्हारा profit and loss appropriation account. पहला चैप्टर यानी कि दूसरा चैप्टर तुम्हारा बुक का और पहला चैप्टर तुम्हारे पार्टनरशिप का, उसके अंदर सबसे बड़ी दिक्कत इसी चैप्टर की है, इसी पॉइंट की है, वो है तुम्हारा profit and loss appropriation account. आज अपन profit and loss appropriation account के क्वेश्चन नहीं करने वाले हैं, आज अपन profit and profit and loss appropriation account बनाना सीखने वाले हैं। आज अपन ये सीखेंगे कि ये अकाउंट बनाते क्यों हैं, किस लिए हैं, कब है, किस वजह से है, इसके अंदर क्या-क्या आता है और उसको करने से पहले आपको कौन-कौन सी चीजों के बारे में ध्यान रखना है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा topic profit and loss appropriation account. So भाइयों और बहनों, एक बार आज अपन सबसे पहले ये सीखेंगे कि profit and loss appropriation account बनाया क्यों जाता है। What is the need of making profit and loss appropriation account. समझना, अपन लोगों ने अगर 11वीं कक्षा पढ़ी होगी तो उसमें एक बड़ा अच्छा सा चार्ट अपन लोगों ने देखा होगा, जिसमें सबसे पहले होता है तुम्हारा जनरल एंट्री, उसके बाद तुम्हारा लेजर पोस्टिंग, उसके बाद यहां पर तुम्हारा बनता है ट्रायल बैलेंस जो कि फोकटा होता है बिल्कुल, और इसके बाद तुम्हारा होता है फाइनल अकाउंट। फाइनल अकाउंट के अंदर तीन तरीके की चीजें आती थी तुम्हारी, कौन कौन सी? सबसे पहले आती तुम्हारी ट्रेडिंग अकाउंट, जिससे निकल कर आता था तुम्हारा जीपी यानी ग्रॉस प्रॉफिट। ग्रॉस प्रॉफिट के बाद तुम्हारा बनता था क्या कहते हैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, जिससे आता था तुम्हारा नेट प्रॉफिट, और नेट प्रॉफिट चला जाता था कहां पर, बैलेंस शीट के अंदर, तुम्हारा पूरा का पूरा खेल यहां पर समाप्त हो जाता था। अब क्या हुआ, जब एक पार्टनर होता था तो हम इस नेट प्रॉफिट को यहां पर लेके डिस्ट्रीब्यूट करके खत्म कर देते थे, पर जब अब पार्टनर बढ़ गए, दो हो गए, तीन हो गए, चार हो गए, तो जो प्रॉफिट यहां से निकल के आया, कौन सा वाला नेट प्रॉफिट, ध्यान से सुनना, नेट प्रॉफिट जो यहां से निकल के आया है, ये नेट प्रॉफिट क्या है जो आपके पूरे धंधे का हुआ है। मान लो चार लोग धंधा कर रहे हैं, अब चारों को मिलके एक महीने के अंदर एक लाख रुपए मिले, तो सबसे पहले उस एक लाख रुपए का क्या होगा, ये एक लाख रुपए चारों के बीच में बटेंगे। ये एक लाख रुपए चारों के बीच में बचेंगे, किसी को सैलरी चाहिए तो उसको सैलरी मिलेगी, किसी को इंटरेस्ट ऑन कैपिटल चाहिए तो वो मिलेगा, बाकियों को प्रॉफिट का कुछ हिस्सा मिलेगा। अब समझना, जब एक पार्टनर होता था हमारे यहां पर तो हम बेसिकली ये सारा का सारा काम बैलेंस शीट के अंदर कर दिया करते थे, पर अब पार्टनर क्योंकि हमारे बढ़ गए हैं तो हमें इस काम को करने के लिए, सेम काम, इसी काम को करने के लिए हमें एक नया खाता बनाना पड़ेगा कि profit and loss appropriation account जो आपका बना वो बना पी एंड एल अकाउंट के बाद। इसके बाद ये हो गया है, इसके बाद आपको ये नहीं बनाना है क्वेश्चन में, आपको सिर्फ ये बनाना है। तो यानी कि तात्पर्य ये है कि यहां से आने वाला जो नेट प्रॉफिट है इसका हम इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहला पॉइंट लिखें अपनी कॉपी के अंदर कि सबसे पहला पॉइंट क्या है कि प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के बाद ये बनाया जाता है, तो इसके अंदर नेट प्रॉफिट का इस्तेमाल किया जाता है, पहली चीज। दूसरी चीज, अगर इसको बनाने के बाद किया जा रहा है, इसका मतलब ये है, ध्यान से सुनना मेरी बात को, बड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है, बहुत काम आएगा। तीन पॉइंट यहां पर बना के दूंगा जो कि पूरे के पूरे क्वेश्चनों को इजीली करवा देंगे। पॉइंट नंबर एक, If any adjustment of P and L account exist in the question, अगर आपके क्वेश्चन के अंदर कोई सी भी चीज प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट की है, समझो ये तुम्हारा पी एंड एल खत्म हो गया, एंड हो गया, बिल्कुल फिनिश, इसके बाद अप्रोप्रिएशन बना है, ठीक है। अगर आपको ऐसी कोई चीज मिल जाती है जो कि पी एंड एल अकाउंट की है तो सबसे पहले हम उसका एडजस्टमेंट करेंगे। पहला पॉइंट सबसे गोल्डन स्टेटमेंट है, ये क्या है? गोल्डन लाइंस है तुम्हारी, सुनहरी लाइंस है जो कि तुम्हारे क्वेश्चन में पूरी की पूरी तरीके से करने के पैटर्न को बदल देगी। पहला कि अगर कोई प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का कोई भी एडजस्टमेंट मिल जाता है, जस्ट फॉर एग्जांपल मान लो रेंट मिल गया कोई और, ठीक है, मैनेजर की कमीशन मिल गई, एडवर्टाइजमेंट का एक्सपेंडिचर मिल गया, कुछ भी मिल गया, तो पहले ये सेटल होगा, उसके बाद ये खाता बनेगा। Profit and loss appropriation account सबसे आखिरी में बनेगा। कब? जब पी एंड एल का कोई भी एडजस्टमेंट नहीं है। अब बात आती है सर पी एंड एल के एडजस्टमेंट को करना कैसे है। दो मेथड होते हैं बेटा उसको करने के। पहला मेथड है आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बना के कर लो। दूसरा मेथड कि आप पी एंड एल एप्रोप्रिएशन के अंदर ही एडजस्ट कर लो। एडजस्ट कैसे किया जाएगा? यहां तुम्हारा क्वेश्चन होता है, इसके अंदर तुम माइनस करके शो कर दोगे, टोटल अमाउंट बाहर लिख दोगे। अभी अपन अकाउंट बनाना सीख रहे हैं उसके अंदर, ठीक है। पहली चीज समझ गए। दूसरी चीज जो यहां पर ध्यान रखनी है गोल्डन लाइन, वो क्या है? कोई भी चीज अगर पहले से दे दी गई है, कोई भी चीज अगर पहले से दे दी गई है तो वो या तो वापस नहीं दी जाएगी या फिर उसको ले लेना है। समझो यहां पर अगर आपको क्वेश्चन में मिलता है आफ्टर गिविंग सैलरी, क्वेश्चन में क्या मिल गया? आफ्टर गिविंग सैलरी, इसका मतलब है पार्टनर ने सैलरी ऑलरेडी दे दी है। अब अगर पार्टनर ने ऑलरेडी सैलरी दे दी है तो वापस से आपको सैलरी नहीं देनी है। तो यहां पर सेकंड लाइन क्या बनी? इफ एनी एडजस्टमेंट, जिसके आगे आपको लिखता है आफ्टर पेइंग, आफ्टर पेइंग, तो आप उसको पहले ऐड करके उसको बना दोगे बिफोर। देखो समझो, जैसे मैंने आपको बोला कि भाई एक लाख रुपए मैंने कमाया है इस आदमी को दस हजार रुपए सैलरी देने के बाद, इस आदमी को जो कि मेरा पार्टनर है इसको दस हजार रुपए सैलरी देने के बाद मैंने एक लाख रुपए कमाया है। इसका मतलब क्या हुआ? अब मुझे इसको पहली चाहिए, या तो मुझे वापस उसको सैलरी देनी नहीं है, या फिर अगर मैं बात करूं तो भाई सब कुछ भूल जा, पहले तू दस हजार रुपए में वापस दे। कितने हो गए? एक लाख दस हजार रुपए। ये है मेरा प्रॉफिट, हम यहां से शुरू करेंगे। तो आफ्टर का मतलब क्या होता है कि आपने उसको ऑलरेडी दे दिया, तो आप क्या करो, सबसे पहले उसके पैसे को वापस ले लो। जैसे ही आप पैसे को वापस लोगे क्वेश्चन आपका नॉर्मल बन जाएगा। तीसरा, अभी अगर इन किसी भी चीज में दिक्कत होगी तो हम जब क्वेश्चन करेंगे ना तो ये सारे के सारे पॉइंट बड़े काम आएंगे। तीसरी चीज, आपको सारी की सारी चीज पर एनम लेनी है। क्या लेनी है? पर एनम। पर एनम का मतलब क्वेश्चन में मान लो आपने बोल दिया कि ए को सैलरी दी जा रही है दो हजार रुपये पर मंथ। कितनी दी जा रही है? दो हजार रुपये पर मंथ। तो समझदार प्राणी दो हजार रुपये नहीं लिखने, पहले इसको साल में कन्वर्ट करना है। साल में होते हैं बारह महीने, तो दो हजार इंटू बारह कितना हो गया? आप चौबीस हजार से काम करेंगे, दो हजार से काम नहीं करेंगे। समझ में आया? ये तीन गोल्डन स्टेटमेंट है। पहला एडजस्टमेंट, अगर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट की कोई भी चीज मिल जाती है तो पहले उसको सोचो। दूसरी, अगर कोई आफ्टर पेमेंट है तो उसको पहले वापस ले लो और उसको बिफोर बना दो, पैसा वापस लेते ही वो बिफोर हो गया। तीसरी, पर एनम में सारी की सारी चीजें आपको कन्वर्ट करनी है। ये तीन स्टेटमेंट आपको हर क्वेश्चन करते साथ, जितने भी profit and loss appropriation question करोगे, हर क्वेश्चन की शुरुआत करने से पहले ये तीन पॉइंट को दिमाग में बिठा लेना। ये तीन पॉइंट अपनी कॉपी के अंदर लिख लो। जहां पे तुम चैप्टर शुरू कर रहे हो ना, चैप्टर शुरू करो, ऑनलाइन है तो क्या हुआ, करना तो यहीं से पड़ेगा, ठीक है। तो हर पेज के ऊपर ये लिख लो, जहां पे तुम स्टार्ट करो ना profit and loss appropriation account, उसमें ये तीन लाइन है ना, छाप लो। और सारे क्वेश्चन करने से पहले इन तीन लाइनों के ऊपर गौर करेंगे, एक भी क्वेश्चन में हमें दिक्कत नहीं आने को मिलेगी। भले ही ts grewal ले लो या तुम कोई सी भी किताब ले लो, गोयल ले लो, कोई सी भी ले लो, ठीक है, किसी में भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। चलो, तो सौ बात की एक बात अपन बात करते हैं फाइनल तुम्हारे खाता किस प्रकार से बनता है। तो खाता बनाने का बड़ा आसान तरीका है, एक सेकेंड देखो भाई, खाता बनाना बहुत आसान है। अब यहां पर खाता बनाते समय कुछ चीजों को आपको ध्यान रखना है, उन चीजों के बारे में हम यहाँ डिस्कस कर लेते हैं। देखो क्या होता है, अकाउंट्स में नंबर लाना मुश्किल नहीं होता, अकाउंट्स में पूरे नंबर लाना मुश्किल होता है। नंबर लाना बिल्कुल मुश्किल नहीं है, पर पूरे नंबर लाना बहुत मुश्किल होता है। यहाँ हम बात कर रहे हैं profit and loss appropriation account, जो कि एक है नॉमिनल अकाउंट। नॉमिनल अकाउंट पिछली वीडियो के अंदर मैंने बताया था, नॉमिनल अकाउंट मतलब सारे खर्चों को डेबिट करो और सारे प्रॉफिट को क्रेडिट करो। किसका? फर्म का, तुम्हारा नहीं। तुम्हारा फर्म का खर्चा तुम्हारा फायदा, फर्म ने तुम्हें पैसा दिया, फर्म के हिसाब से। फर्म क्या है? फर्म एक आदमी है। मेरी कंपनी क्या है? मेरी कंपनी खुद एक आदमी है, कंपनी तुम्हें प्रॉफिट दे रही है, तुमको फायदा हो रहा है, पर उसको क्या हो रहा है? नुकसान। तो तुम्हारा फायदा कंपनी का नुकसान, तुम्हारा नुकसान कंपनी का फायदा। आगे समझो इधर, ये बनेगा तुम्हारा पर्टिकुलर और अमाउंट का कॉलम। डेट का कॉलम आएगा नहीं आएगा? डेट का कॉलम कभी नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि ये फाइनल अकाउंट का पार्ट है। फाइनल अकाउंट मतलब साल के आखिरी में बनता है, तो आखिरी में इकतीस मार्च को ही बनाया जाएगा, तो कोई इसमें तामझाम नहीं आएगा। सुनो भाई सुनो, कैसे शुरुआत होगी ध्यान से सुन लेना। जिस तरीके से शुरुआत कर रहा हूं सारे के सारे क्वेश्चनों की शुरुआत वहीं से करनी है, नेतागिरी नहीं करनी है, इधर उधर नहीं भाग रहा है। जो बोले ना कि क्वेश्चन में सर जो मिल रहा है उसको छाप दो, वैसा नहीं करना है, समझदारी करनी है। या हम शुरू करेंगे by profit and loss account.
ब्रैकेट में लिखेंगे हम एनपी, एनपी मतलब नेट प्रॉफिट। शुरुआत यहीं से करनी है, इसके अलावा कहीं से शुरुआत नहीं होगी। क्वेश्चन कहीं भी मिले तुम्हें नेट प्रॉफिट क्वेश्चन के आखिरी में मिलेगा, पहले मिलेगा, कैसे ही मिलेगा, शुरुआत हमको यहीं से करनी। सबसे पहले ये लिखना है, नेट लॉस होगा तो इस तरफ लिख देंगे, ये होगा तो यहाँ लिख देंगे। समझदारी करना, बारहवीं के बच्चों, बकवास नहीं करनी है अपने को कि अपन उठा के सर यहाँ पर टू नेट प्रॉफिट से शुरुआत कर दें। टू नेट प्रॉफिट से शुरुआत नहीं होती, बच्चे करते टू नेट प्रॉफिट से। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, कौन से अकाउंट से पैसा आया है? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से पैसा आया है। किस नाम का आया है? नेट प्रॉफिट का। यहां पर इसको लिख देना। देखो इधर एक एडजस्टमेंट मैंने बताया था, कौन सा एडजस्टमेंट? देखो पिछली वाली स्लाइड ये रही, कहां गई? हम्म, पिछली वाली स्लाइड ये रही। हाँ, कि अगर कोई पी एंड एल का एडजस्टमेंट मिल जाता है तो उसका पहले तामझाम करेंगे, तो उसका तामझाम कहां करना है वो देख लो। मान लो क्वेश्चन में पच्चीस हजार का प्रॉफिट है सर आपको, दो हजार रुपए मैनेजर की कमीशन है, यहां माइनस कर दिया दो हजार। शुरुआती कहां से करेंगे? तेईस से। शुरुआत ही यहीं से करनी है हमको, अब बेवकूफपंती नहीं करनी, शुरुआत ही हम यहीं से करेंगे, ठीक है। यहां तक समझ में आ गया सबको? आगे समझो, ठीक है। अब समझो इसके अंदर कौन कौन सी चीजें आती हैं, इसके अंदर कौन कौन सी चीजें आती हैं, अगर इसके बारे में डिस्कस करेंगे तो बड़ा सिंपल सा होता है। यहां ये क्या है? डेबिट साइड फर्म का नुकसान आपका फायदा, क्रेडिट साइड फर्म का फायदा आपका नुकसान। ये सिर्फ वो अकाउंट है जो कि पार्टनर क्या कर रहा है, ये पैसा नेट प्रॉफिट है, प्रॉफिट में से खर्चे नहीं दिखाए जाएंगे, प्रॉफिट में से पार्टनर को जो पैसा दिया जा रहा है सिर्फ वो दिखा जाएगा। रिस्ट्रिक्टेड आइटम्स हैं कौन कौन से? टू आईओसी, आईओसी मतलब ब्याज ऑन कैपिटल, आपने जो फर्म को पैसा लगाया है तो उसके बदले में ब्याज मिलता है। जो जो पार्टनर है दोनों का लिखा अंदर, एक नीचे लाइन खींची और टोटल अमाउंट बाहर, ये तीन चार लाइनें नहीं खींचनी कहीं पे भी, ठीक है। टू सैलरी, ठीक है, ए बी जो भी सैलरी मिल रही है ये पार्टनर का आप नाम लिख देंगे, ठीक है। सैलरी हुई, कमीशन हुई, ये चीजें आप यहां पर लिख देंगे, ठीक है। और बोलो इस तरफ क्या आता है? By IOD, interest on drawing, A B. IOD यहां क्यों आता है मुन्ना? आईओडी यहां इसलिए आता है क्योंकि ये क्या है? आईओडी, आपने ड्राइंग करी है, बदले में ब्याज दिया जा रहा है, तो ये क्या है? आपके लिए नुकसान है, फर्म के लिए फायदा हो गया। समझ में आ गया? सैलरी हुई, कमीशन हुई, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हुई, ये सारी चीजें आपकी यहाँ आती हैं, ठीक है। अगर इसकी जनरल एंट्री करनी आती है, सीखी नहीं अपन ने ग्यारहवीं में, भूल गए थे ग्यारहवीं में सीखना। देखो इधर, तो जनरल एंट्री कैसे करेंगे इसकी? अब ये मैंने इसे जनरलाइज किया है, या उस पार्टनर का नाम लिखोगे, A's capital account debit to, वो मैं समझा रहा हूं बस, एस कैपिटल अकाउंट लिखोगे, टू पी एंड लिखोगे, आप ब्रैकेट में नरेशन के अंदर लिख दोगे। नरेशन क्या है? नरेशन वो खेल है जिसके नंबर कभी नहीं मिलते, पर नहीं करो तो नंबर कट जरूर जाते हैं। नरेशन क्या है? नरेशन तुम्हारा नमक है, होगा तो पता नहीं चलेगा, नहीं होगा तो नंबर कट जाएंगे।
क्या करा, दोनों साइड का टोटल करा, जो डिफरेंस आया वो यहाँ लिखा, किस नाम से, डिफरेंस को यहाँ हम लिखेंगे एक सिंपल नाम से, प्रॉफिट ट्रांसफर टू, जो आपकी क्वेश्चन में लिखा, बुक में लिखा हुआ है, ठीक है। वरना अगर लिखने का तरीका माने तो लिखने का तरीका है, इसको आप लिखोगे टू पार्टनर्स कैपिटल के नाम से, ठीक है। ये आपकी पुस्तक के हिसाब से है, तो आपकी इच्छा हो जैसे लिख देना, दोनों से नंबर मिल जाएंगे आपको। ये डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा in the format of profit sharing ratio, profit sharing ratio के फॉर्मेट में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा। समझ में आ गया? तो ये आपका एक पूरा एक सिंपल खाता है जिसको अंदर अपन ने समझा है कि इसमें चीज़ें क्या आती हैं और क्यों आती हैं। एक चीज़ और छोटी सी लास्ट देखेंगे कि अगर क्वेश्चन में आपको इंटरेस्ट ऑन लोन मिल जाए तो उसका क्या करना है। इंटरेस्ट ऑन लोन ये फालतू का कीड़ा है, इसको है ना ऐसी, ये ऐसी चीज़ है, इसको फोकट में पब्लिसिटी मिली हुई है, ठीक है। तो फोकट में इसको पब्लिसिटी मिली हुई है, तो इस वजह से हम यहाँ पर इसका क्या होता है समझ लेते हैं। इंटरेस्ट ऑन लोन, लोन के बदला, लोन के बदले में ब्याज। अब लोन तो यहाँ कहीं आने की बात नहीं है, प्रॉफिट का तो इंटरेस्ट से कोई लेना देना नहीं होता। तो इंटरेस्ट ऑन लोन तुम्हारा पी एंड एल अकाउंट का खेल है। किसका? पी एंड एल अकाउंट का। कौन से अकाउंट का? पी एंड एल। और पी एंड एल अकाउंट का खेल कैसे समझता है अपन ने यहाँ देख लिया, अमाउंट लिखते हैं, माइनस कर देते हैं, जो बचा कुचा है वो यहाँ पर हम लिख देते हैं। तो इंटरेस्ट ऑन लोन आएगा तो उसको भी हम इसी प्रकार से लिखेंगे। तो ये हो गया आपका पूरा profit and loss appropriation account. आज अपन ने सिर्फ अकाउंट को समझा है कि अकाउंट में क्या-क्या चीज़ें आती हैं और क्यों आती हैं। कल की कक्षा के अंदर यानी अगली कक्षा के अंदर हम इससे रिलेटेड काफ़ी सारे क्वेश्चन करेंगे और ये सीखेंगे कि क्वेश्चनों को किस प्रकार से अटेम्प्ट किया जाता है, how to approach a question, ठीक है। तो चलो भाई लोगों, आज की वीडियो को यहीं करते हैं समाप्त। वीडियो पसंद आई हो तो सबके साथ शेयर कर दे। वॉचिंग, गुड नाइट, बाय बाय, नमस्कार।